कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के पार्लियामेंट चैम्बर में बुधवार को 16 विपक्षी पार्टी के नेताओं ने बैठक की। यहां तय हुआ कि अडानी मामले की जांच को लेकर के एक चिट्ठी लिखी जाएगी, जिस पर सभी विपक्षी सांसदों के दस्तखत होंगे। इसे ED को सौंपा जाएगा और जांच की मांग की जाएगी। जब विपक्षी दलों के नेता मार्च के लिए निकले तो उन्हें ED दफ्तर से पहले ही रोक लिया गया। खड़गे बोले, हम तो सिर्फ ED के ऑफिस जाकर के अडानी मामले की डिटेल इन्वेस्टिगेशन के लिए शिकायती चिट्ठी देना चाहते थे, हमें रोकना कौन सा लोकतंत्र है? जरा याद दिला दे कांग्रेस को कि क्या भाजपा के वक्त ही अडानी आई है, कांग्रेस के वक्त नहीं थी? कांग्रेस के वक्त क्यों बड़े-बड़े प्रोजेक्ट अडानी को दिए जाते थे? अगर वो भ्रष्टाचारी थे तो क्यों दिया करोड़ों का प्रोजेक्ट? इसका जवाब किसी के पास नहीं है। जब इनकी सरकार नहीं है तो बौखलाहट में आकर के कुछ भी बयान दे रहे हैं। वीडियो के आगे पता चलेगा और कितने बड़े-बड़े नेता गिरफ्तार होंगे। मैं Ashish Rathore आपका स्वागत करता हूं। काला सच में जानेंगे कि विपक्षी नेता अडानी मामले की जांच ED से क्यों कराना चाहती है, ED की शक्तियां क्या है और विपक्षी नेता इंफोर्समेंट डायरेक्टरेट को लेकर के इतने बेचैन क्यों हैं। आपको 2020 का वो किस्सा तो याद होगा ना, जब एक के बाद एक आठ राज्यों ने सीबीआई को अपने यहां बिना परमिशन घुसने से रोक दिया था। इनमें पंजाब, राजस्थान, पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, केरल और मिजोरम जैसे राज्य शामिल थे। मतलब साफ है कि Delhi police special establishment act 1946 के तहत बनी सीबीआई को किसी भी राज्य में घुसने के लिए राज्य सरकार की अनुमति जरूरी है। हां, अगर जांच किसी अदालत के आदेश पर हो रही है तब सीबीआई कहीं भी जा सकती है, कोई जरूरत नहीं है किसी को पूछने के लिए। पूछताछ और गिरफ्तारी भी कर सकती है, सिर्फ बिना पूछे इंटर ही नहीं मारेगी। अब ED के बारे में आपको बताता हूं। ED केंद्र सरकार की इकलौती जांच एजेंसी है जिसे मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में नेताओं और अफसरों को तलब करने या उन पर मुकदमा चलाने के लिए सरकार की अनुमति की जरूरत नहीं है। इंफोर्समेंट डायरेक्टरेट छापा भी मार सकती है और प्रॉपर्टी भी जब्त कर सकती है। मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट में ED जिसे गिरफ्तार करती है उसे जमानत मिलना भी बहुत मुश्किल होता है। तो आज देखा आपने कि बहुत सारे नेता, मंत्री, विधायक गिरफ्तार हैं, उनको जमानत मिल पाना बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो रहा है, बार-बार खारिज हो जा रहा है। अब इस कानून के तहत जांच करने वाले अफसर के सामने दिए गए बयान को कोर्ट सबूत मानता है।
जबकि बाकी कानूनों के तहत ऐसे बयान की अदालत में कोई वैल्यू नहीं होती है। पिछले साल इंडियन एक्सप्रेस ने अपनी एक रिपोर्ट में बताया था कि ED ने पिछले 18 साल में 147 राजनेताओं की जांच की। वहीं 2014 के बाद एनडीए शासन के 8 सालों में नेताओं के खिलाफ ED के इस्तेमाल में चार गुना बढ़ोतरी हुई है। अब इस दौरान 138 राजनेता जांच के दायरे में हैं। अभी भी कुछ महत्वपूर्ण केस है जो दोस्तों, जो ED के रडार पे अभी भी हैं। जो पहला आपको मैं बता रहा हूं, नेशनल हेराल्ड मामला। अब बीजेपी नेता सुब्रमण्यम स्वामी ने 2012 में दिल्ली के पटियाला हाउस कोर्ट में एक याचिका दाखिल करते हुए सोनिया गांधी, राहुल गांधी और कांग्रेस के ही मोतीलाल वोरा, ऑस्कर फर्नांडिस, सैम प्रितोडा और सुमन दुबे पर घाटे में चल रहे नेशनल हेराल्ड अखबार को धोखाधड़ी और पैसों की हेराफेरी के जरिए हड़पने का आरोप लगाया था। दूसरा जो बड़ा मामला है वो है दिल्ली शराब घोटाला। ये सब ED के रडार पे है और इसमें बड़ी बड़ी गिरफ्तारी हो चुकी है। अब लिकर मामला में 22 जुलाई 2022 को दिल्ली के उपराज्यपाल ने नई शराब नीति में नियमों के उल्लंघन का आरोप लगाते हुए दिल्ली के डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया के खिलाफ सीबीआई जांच की सिफारिश की थी। 19 अगस्त को सीबीआई ने शराब घोटाले में मनीष सिसोदिया के आवास समेत 21 जगहों पर छापेमारी की। सिसोदिया समेत 15 को आरोपी बनाया। 14 अक्टूबर 2022 को ED ने 25 ठिकानों पर छापामारी। 26 फरवरी 2023 को सीबीआई ने सिसोदिया से 8 घंटे पूछताछ करती है और इसके बाद उनको शाम में सिसोदिया को सीबीआई गिरफ्तार कर लेती है। तीसरा दोस्तों जो बड़ा मामला है वो जमीन का हेरफेर मामला है, जिसमें ED ने महाराष्ट्र के पूर्व सीएम उद्धव ठाकरे के करीबी और शिवसेना नेता sanjay raut को 1 अगस्त 2022 को गिरफ्तार किया था। हालांकि वो अभी जमानत पे हैं। राउत पर मुंबई के गोरेगांव में सिद्धार्थ नगर के एक पात्रा चौल स्कैम मामले में 672 फ्लैटों के पुनर्निर्माण के मामले में जमीन की हेरफेर का आरोप है। मामला अभी भी चल रहा है। ED के निशाने पे हैं अभी भी sanjay raut. चौथा दोस्तों मामला है आईएनएस मीडिया। ये आईएनएक्स मीडिया मामला भी इसका एक उदाहरण है। पी चिदम्बरम पर न केवल विदेशी निवेश के लिए आईएनएक्स मीडिया को फॉरेन इन्वेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड यानी एफआईपीबी से मंजूरी दिलाने में रिश्वत लेने का आरोप लगा, बल्कि सीबीआई ने उन्हें गिरफ्तार भी किया। ED ने चिदम्बरम से पूछताछ भी की थी। इसी मामले में चिदम्बरम के बेटे कार्ति भी गिरफ्तार हो चुके हैं। दोस्तों आगे जो बड़ा घोटाला हुआ एमएससी बैंक घोटाला। अब ED ने एनसीपी प्रमुख शरद पवार को महाराष्ट्र स्टेट कोऑपरेटिव बैंक यानी एमएससी में 2500 करोड़ रुपए के लोन फ्रॉड के संबंध में समन जारी किया और उन्हें घोटाले का प्रमुख खिलाड़ी बताया।
आगे दोस्तों जो बड़ा घोटाला हुआ वो दलित स्मारक घोटाला। 2017 में यूपी विधानसभा चुनाव से तीन महीने पहले ED ने बसपा से जुड़े खाते में 104 करोड़ रुपए और पार्टी प्रमुख मायावती के भाई आनंद कुमार के खाते में लगभग डेढ़ करोड़ रुपए का पता लगाया था। अब 2019 में ED ने 1400 करोड़ रुपए के दलित स्मारक घोटाले में यूपी में कई स्थानों पर भी छापे मारे। यह मामला मायावती के मुख्यमंत्री रहने के दौरान ही हुआ है। अवैध खनन मामला, यह भी बड़ा घोटाला हुआ, जिसमें 2019 में ED ने अवैध खनन मामले में यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव के खिलाफ भी मनी लॉन्ड्रिंग का मामला दर्ज किया था। अब जानते हैं कि मनी लॉन्ड्रिंग कानून यानी पीएमएलए विपक्षी नेताओं के लिए गले का फंदा कैसे बना। ED विख्यात हुई मनी लॉन्ड्रिंग कानून यानी पीएमएलए लागू होने के बाद से है। इसे समझने से पहले मनी लॉन्ड्रिंग के खिलाफ बने पीएमएलए का मतलब समझ लेते हैं। आम बोली में इसका मतलब है दो नंबर के पैसों को हेर फेर करके ठिकाने लगाना, और इसके खिलाफ कानून के खिलाफ ये लोग ब्लैक मनी को व्हाइट बनाते हैं। मजेदार बात यह है कि इस कानून को बनाया तो अटल सरकार ने 2002 में था, लेकिन इसे धार देकर 2005 में लागू किया मनमोहन सरकार के वित्त मंत्री पी चिदम्बरम ने। अब यही कानून कांग्रेस समेत सभी विपक्षी नेताओं के लिए गले का फंदा बना हुआ है। विपक्षी दलों की ओर से सवाल उठाए जाने के बाद ED ने बुधवार को 31 जनवरी 2023 तक दर्ज केसों के बारे में डेटा जारी किया है। इंफोर्समेंट डायरेक्टरेट के मुताबिक पीएमएलए कानून आने के बाद से 31 जनवरी 2023 तक 5906 केस दर्ज किए गए हैं। इनमें से सिर्फ 2.98% यानी 176 केस विधायक, पूर्व विधायक, एमएलसी, सांसद, पूर्व सांसदों के खिलाफ केस दर्ज किए हैं दोस्तों। अब इस केस में से 1142 चार्जशीट दाखिल की जा चुकी है, जबकि 513 लोगों को गिरफ्तार भी किया गया है। आशा करता हूं कि आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। धन्यवाद।